नमस्कार दोस्तों ओम डिजिटल इस्टडी यूट्यूब चेनल पर आपका एक बार पुने श्वागत हैं दोस्तों जैसा कि आपको पता है 25 अक्टूंबर को RSSB LDC का रिजल्ट रिलीज हो गया था और कल साम को RSSB ने SSO पोर्टल पर LDC के टाइपिंग और Efficiency से संबंधित म मार्क्स भी अप्लोड कर दिये थे लेकिन उसके बाद में ट्राफिक ज्यादा होने की वज़े से आज सुबह तक साइट ओपन नहीं हो रही थी लेकिन दस बजे के बाद में साइट प्रोपर रूप से काम कर रही हैं तो अब आप अपने टाइपिंग एपिसेंसी और एक सकते हैं मैं आपको के मैं पूरी प्रोसेस बता देता हूं छी कि से एसे एसे समय करदो मैं से माघ्वज्र लेख जाएंगे हैं तो इसके लिए आपको फ्राहते होगा क्रॉम ब्राउजर ओपन करना होगा Chrome browser में यहां पर आपको SSO लिखना होगा SSO लिखेंगे तो इसकी official website आपके सामने यहां पर आ जाएगी इस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद में SSO का dashboard कुलेगा यहां पर आपका username डालना है इसके बाद में आपको यहां पर password डालने है कि देन यहां पर capture करना है कि 585257 जो भी आपके सामने आए उसको एंटर करने के बाद में आपको login पर क्लिक करना है कि इसके बाद में कि SSO पॉर्टल का मुक्यप्रस्ट खुल जाएगा यहां पर यह requirement पॉर्टल दिया हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है खुए भी जाने हैं इसके बाद में यहां पर आपको अगर आप PC के माध्यूम से काम कर रही हैं तो तो कोई जरूरत नहीं है और आप मोबैल जिए में से अपना देख रहे हैं तो यह जो थिए ड्क रहे हैं यहां पर आपको क्लिक करना है इसके बाद में आपको डेश्टॉप साइट यहां पर क्लिक करके आपको डेश्टॉप साइट ओपन कर देनी है जिससे आपको देखने में आसा नहीं रहेगी इसके बाद में आपको यहां पर व्यू मौर पर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर यह रिजट लिखा हुआ है इस रिजट पर क्लिक करना है तो जिस जिस इग्जाम जिस चीज का आपने एक्जाम दिया है तो उसका रिज़ल्ट आपके सामने यहाँ पर खुल जाएगा और एक्शन बटन पर यहाँ पर डारेक्ट रिक्वायर् और सेकेंड है रिक्वायरमेंट कलरक एलडी सी ग्रेंड सेकेंड यहां पर गेट रिजल्ट लिखा हुआ इस पर आपको क्लिक करना है तो आपका रिजल्ट है वह ओपन हो जाएगा यह मेरा रिजल्ट है वह आ गया है मेरे टोटल 224 नंबर बन रहे हैं और पूरे हैं पचास में से पचास हिंदी ट्राइपिंग में 23 नंबर है और इंगलिश ट्राइपिंग में 23.55 नंबर है ठीक है तो आप इस परकार से अपने मांक से वह देख सकते हैं और दूसरी बात का सफी मित्र अभी भी अपना एप्लिकेशन फॉर्म डाउनलोड नहीं कर पाए हैं तो आप एप्लिकेशन फॉर्म किस पकार से डाउनलोड कर पाएंगे उसकी भी मैं प्रोसेस बता देता हूं इसके लिए आपको वापस जाना होगा माय रिक्वार्मेंट में है पॉल को मैं है और यहां पर यह लिखा हुआ है डै़्यक्रवल में हो है यहओ एप्लिकेशन पर आपको क्लिक करेंगे तो आपका और जो sr-frane sr-prandha open हो जाएगा इसके बाद में हैं आपको यहां पर अगर जैसे आप यहां पर अगर पर क्लिक करूगे ना तो यह बता रहा रहा है ठीक है है न आप यहां से सेव नहीं कर पाऊब다고ैसी तो आपको क्या करना है यह लिखा है यहां पर क्लिक करना है इसके बाद में आपको इस सेर पर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करके आपको यहां पर ओप्सन दिया है प्रिंट का इस प्रिंट पर क्लिक करना है प्रिंट पर क्लिक करोगे तो सेव पीडियाफ के रूप में आपका यहां पर ओप्सन मिल जा ते है